हुआ है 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 कि अग्याओ कि है अग्याओ है है अग्याओ कि तो नमस्कार मारे इस यूटूब चल्में आपका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों आज हम रिवाइड करने वाले हैं यह 14 प्लस 14 का श्रिंग्फरेंश ट्रें तो इसका जो साइज दोस्तों मैं आपको बता करना चाहूंगा कि यह कितने mm का इसका साइज है अम इसमें कि टन लगाए और कौन सा इसमें वायर लगाए तो एक बात और बता देता हूं दोस्तों आपने यह देख लीजी गोर सलोटा इसका इसलिए मैंने यह पेपर गुमा कर लगाया है तो अम इसमें नापते इस्टे लाइन हों मैं आपको बता देता हूं तो सबसे पहले हम इसको स्टेटर को मशीन में लगाते हैं दोस्तों मैं लगा लिया है अब मैं डाई सेट करने वाला हूं तो यह मास्टर डाई नहीं है यह मल्टी डाई है तो 12 प्लस 12 का हमने पिछले वीडियो में रिवाइट किया तो अब हम 14 प्लस 14 का कर रहे हैं तो इसकी सेटिंग मैं कर लेता हूं डाई की दोस्तों मैंने डाई की सेटिंग कर लिया है और मैं जो पश्ट का शिरा होता है मैं डबल करके लगाता हूं क्योंकि डबल करना जरूरी है कई बाट जो कनेक्शन है कई बाट जल जाते हैं तो हम फिर से करेक्शन निकाल सके तो डबल किया हुआ वायर जल्दी तूटेगा नहीं तो मैंने डबल कर लिया है और मैं एक राउंड एक दो राउंड हाज से घुमा लेता हूं इसके और फिर मशीन चलाऊंगा तो यहां पर देखना है तो दूस्तों मैंने एक दो टन लगा ल तो चलो आइनिंगी स्टार्ट करते हैं तो में तो में दोस्तों में एक कोई कंप्रीट हो चुका है अब दूसरी कोई लालता हूं हमको रिएस फोरवर्ड चलाना होता तो इस तरह से हमको चलाना है तो में दूसरी कोई भी कंप्रीट हो चुकी है करकान है प्रूस लाग प्रवर्ड़ों दूसरी के उका झाल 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 में आपको मैं बता चुका हूँ 350 और वायर का जो गेज है वो 35 नमबर है तो दोस्तो सभी सिलिंग फैन के अलग लग टन होते हैं कि किसी सिलिंग बता हैं किसी सिलिंग बता हैं किसी स्टेटर के जो पत्ती होता है तो चालू करते हैं मशीन झाल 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 झाल